Let's look at uh, a comprehensive example of MRP. Uh, in this example, we have uh, two products और उनका हमने पूरा R MRP record develop करना है। Uh, इसका जो स्ट्रक्चर है ये नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर गिवन है इन दोनों प्रोडक्ट्स का स्ट्रक्चर और सारे एलिमेंट्स जो भी यूज़ हो रहे हैं दो एंड प्रोडक्ट्स के अंदर उनका हमने किस तरह डेवलप करना है एमआरपी रिकॉर्ड वो हम शो करेंगे और उसके अंदर uh, एक ही रिकॉर्ड होगा for each element whether it is being used in product A और in product B it doesn't matter. अगर दोनों में इस्तेमाल हो रहा है again it will be only one record जो कि हमने डेवलप करना है। uh, एक हमने एम पी एस गिवन है कि थर्ड वीक फोर्थ वीक और फिफ्थ वीक में इसकी रिक्वायरमेंट है Production की। 35 यूनिट्स थर्ड वीक में, 20 यूनिट्स फोर्थ में और 15 फिफ्थ वीक के अंदर ए की Production शुरू होनी है। इसी तरह बी का हमारे पास है कि सेकंड वीक में 15 यूनिट्स, फोर्थ वीक में 10 और फिफ्थ वीक में 18 यूनिट्स की Production होनी है। इस हिसाब से हमने अब इसका एमआरपी रिकॉर्ड डेवलप करना है और स्ट्रक्चर जो है वो प्रोडक्ट स्ट्रक्चर ये नेक्स्ट में दिया हुआ है और इसके हिसाब से प्रोडक्ट ए के अंदर एक्स का जो है कंपोनेंट वो एक जाए यूज़ होगा और सी के दो एक्स में यूज़ होंगे, डी का एक एक्स में यूज़ होगा, जबकि वाई जो है वो आ, हमारी ए में यूज़ होगा। सो बेसिकली ये जो वाई है it was in level one, but क्योंकि हमने लो लेवल के ऊपर इसको अलाइन करना है और प्रोडक्ट बी के लिए वाई जो है वो लेवल टू पर है, तो उसको हमने पुल डाउन करके उसके अलाइन कर दिया है लेवल टू पर। इसी तरह बी में दो एक्स यूज़ हो रहे हैं और दो ही ई यूज़ हो रहे हैं और हर ई के अंदर दो वाई यूज़ हो रहे हैं और एक्स के अंदर जैसे पहले ए प्रोडक्ट के हिसाब से बताया था तो सी के दो और डी का एक यूज़ हो रहा है। अब इसके हिसाब से हमने इन सब का जो एमआरपी रिकॉर्ड है वो डेवलप करना है।